Hello dear student, welcome to our channel. आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको कक्षा नौ गणित का जो चैप्टर नंबर छः है, जो प्रश्नावली छः है आपकी रेखाएँ और कोण यानी Lines and Angels, तो इस चैप्टर के कंप्लीट जो नोट्स हैं आपके, जो बेस्ट नोट्स हैं, जो आपके Colourful Notes हैं, वो इस वीडियो के अंदर मैं आपको देने वाला हूं। और इससे पहले मैंने कक्षा नौ गणित के ऑल चैप्टर हैं उनके वीडियो है वो आप सभी बच्चों को डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा, वहां जाकर आप प्रत्येक चैप्टर को पढ़ सकते हैं। और ये नोट्स हैं, शानदार नोट्स हैं। इन नोट्स को अगर आप साथ साथ में लिखना चाहते हैं तो लिख सकते हैं। और अगर आप इन नोट्स को परचेज करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर जो नंबर आपको दिए गए हैं, इन नंबर से संपर्क करके हमारे द्वारा ये नोट्स आप बाई कर सकते हैं, परचेज कर सकते हैं। इन नोट्स में मैंने क्या क्या इंक्लूड किया है, तो इन नोट्स में मैंने सबसे पहले इस चैप्टर का जितना भी बेसिक कॉन्सेप्ट है वो मैंने इंक्लूड किया है। साथ में जितने भी फॉर्मूलेज हैं आपके, जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं, जितनी भी आपके एक्सरसाइज हैं, एग्जाम्पल हैं, वो मैंने सब इंक्लूड किया है। अगर आपने ये नोट्स अच्छे से तैयार कर लिए तो इस चैप्टर से कोई भी अगर क्वेश्चंस आपको कोई भी क्वेश्चंस मिलता है तो वो क्वेश्चंस आप आराम से बना सकते हैं। तो ये बेसिक कॉन्सेप्ट और साथ में जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं, जितने भी एक्सरसाइज हैं, कंप्लीट आपको इन नोट्स में मिलेगी। तो ये साथ में आप अगर लिखना चाहते हैं तो लिख सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात करें यहाँ पर कक्षा नौ गणित का जो चैप्टर नंबर छः है, आपके जो प्रश्नावली छः रेखाएँ और कोण, इसके शानदार जो नोट्स हैं उनकी मुंह दिखाई इस वीडियो के अंदर हम करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम बात करें बेसिक कॉन्सेप्ट, यानी बेसिक कॉन्सेप्ट के अंदर यहाँ पर सबसे पहला जो पॉइंट है वो है आपके आधारभूत पद और परिभाषाएं, यानी कुछ इंपॉर्टेंट परिभाषाएं हैं वो आपको जरूर जाननी है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम बात करें एक नंबर जो परिभाषा है वो क्या है आपकी रेखा, यानी रेखा क्या होती है, लाइन क्या होती है। तो रेखा की क्या परिभाषा है कि रेखा है वो बिंदुओं का वह समूह है, रेखा बिंदुओं का वह समूह है जिसकी केवल लंबाई होती है, चौड़ाई और मोटाई नहीं होती। यानी जो रेखा होती है, जो लाइन होती है, वो बिंदुओं का एक ग्रुप होती है, एक समूह होती है जिसकी केवल लंबाई होती है यानी लेंथ होती है और उसकी चौड़ाई और मोटाई है वो नहीं होती है। तो ये परिभाषा आपको रेखा की याद करनी है। उसके बाद में सेकंड है आपकी रेखाखंड, यानी रेखा रेखाखंड क्या होता है, सेगमेंट क्या होता है। तो एक रेखा एक रेखा का वह भाग जिसके दो अंत बिंदु हो उसे हम क्या कहते हैं, रेखाखंड कहते हैं। यानी ये एक आपके रेखाखंड है, इसके दो अंत बिंदु हैं, इस अंत बिंदु को नाम ए दे दिया, इस अंत बिंदु का नाम बी दे दिया। तो एक रेखा का वह भाग जिसके दो अंत बिंदु हो उसे हम क्या कहते हैं, रेखाखंड कहते हैं। उसके बाद में तीन नंबर परिभाषा है आपके किरण, यानी किरण किसे कहते हैं, किरण क्या होती है, तो रेखा का वह भाग, रेखा का वह भाग जिसका एक अंत बिंदु हो उसे हम क्या कहते हैं, किरण कहते हैं। यानी किरण क्या होती है, रेखा का वह भाग होती है जिसका एक अंत बिंदु हो उसे हम क्या कहते हैं, किरण।
उसके बाद में है आपके संरेख बिंदु, यानी जो संरेख बिंदु है वो क्या होते हैं। संरेख बिंदु की परिभाषा क्या याद रखनी है आपको, यदि तीन या अधिक, यदि तीन या अधिक बिंदु एक ही रेखा पर स्थित हो तो वे संरेख बिंदु कहलाते हैं। यदि तीन या अधिक बिंदु एक ही रेखा पर स्थित हो, एक ही लाइन पर स्थित हो, तो वे संरेख बिंदु कहलाते हैं। और पांच नंबर परिभाषा क्या है आपके असंरेख बिंदु, यानी असंरेख बिंदु क्या होते हैं, यदि तीन या अधिक बिंदु एक ही रेखा पर स्थित न हो तो वे कौन से बिंदु कहलाते हैं, आपके असंरेख बिंदु कहलाते हैं। यदि तीन या अधिक बिंदु एक ही रेखा पर स्थित नहीं हो उसे हम क्या कहते हैं, असंरेख बिंदु कहते हैं। उसके बाद में छह नंबर परिभाषा क्या है आपके कोण की, यानी कोण क्या होता है, एंगल क्या होता है। जब दो किरणों, जब दो किरणें एक ही अंत बिंदु से प्रारंभ होती हैं, शुरू होती हैं, तो उसे हम क्या कहते हैं, कोण कहते हैं। तो एक कोण बनता है। जब दो किरणें एक ही अंत बिंदु से शुरू होती है, प्रारंभ होती है, तो एक एंगल का निर्माण होता है, कोण बनता है, उसे ही हम क्या कहते हैं, कोण या एंगल कहते हैं। सात नंबर परिभाषा है प्यारे बच्चों आपके भुजाएं, यानी साइड्स क्या होती हैं, भुजाएं क्या होती हैं, तो कोण को बनाने वाली, कोण को बनाने वाली दोनों किरणें, कोण को बनाने वाली दोनों किरणें कोण की भुजाएं कहलाती हैं। यानी कोण को बनाने वाली दोनों किरणें हैं वो कोण की क्या कहलाती हैं, भुजाएं कहलाती हैं, साइड्स कहलाती हैं। और जो उभयनिष्ठ अंत बिंदु होगा उस अंत बिंदु को हम कोण का क्या कहते हैं, शीर्ष कहते हैं, यानी वर्टेक्स कहते हैं। ये भी आपको अच्छे से याद रखना है, अच्छे से आपको ध्यान देना है। उसके बाद में नेक्स्ट है आपके बेसिक कॉन्सेप्ट में जो सेकंड पॉइंट है वो है आपके विभिन्न प्रकार के कोणों के बारे में अध्ययन। तो विभिन्न प्रकार के कोणों के बारे में आपने अध्ययन किया होगा, तो इसमें हम सबसे पहले बात करेंगे, सबसे पहला कोण है आपके न्यून कोण, यानी न्यून कोण क्या होता है, न्यून कोण की क्या परिभाषा होती है, तो एक कोण जिसका माप, एक कोण जिसका माप जीरो डिग्री से नब्बे डिग्री के बीच होता है, यानी एक कोण जिसका माप जीरो डिग्री से नब्बे डिग्री के बीच होता है तो उसे हम क्या कहते हैं, न्यून कोण कहते हैं। और ये डायग्राम देख सकते हैं, ये न्यून कोण का डायग्राम है। यहाँ पर जो अक्ष कोण है ये नब्बे, जीरो और नब्बे के बीच में है, ओके, यानी जीरो और नब्बे के बीच में है। यहाँ पर जो अक्ष है ये जीरो और नब्बे के बीच में है, तो ये क्या होगा आपके न्यून कोण होगा। उसके बाद में सेकंड है आपके समकोण। तो समकोण के बारे में आप पहले से ज्ञात हैं, पहले से परिचित हैं कि समकोण क्या होता है, समकोण क्या होता है, राइट एंगल ट्रायंगल क्या होता है, राइट एंगल क्या होता है, यानी समकोण क्या होता है। तो एक कोण, एक कोण जिसका माप क्या हो, नब्बे डिग्री हो, उसे हम क्या कहते हैं, समकोण कहते हैं। यानी यहाँ पर जो वाई कोण है ये कितने डिग्री का कोण है, नब्बे डिग्री का कोण है, तो ये एक समकोण है। और उसके बाद में तीन नंबर है आपके अधिक कोण, यानी अधिक कोण की परिभाषा क्या होती है, एक कोण जिसका माप नब्बे डिग्री से अधिक हो लेकिन एक सौ अस्सी से कम हो। ये आपको ध्यान देना है कि एक कोण जिसका माप नब्बे डिग्री से तो अधिक हो परंतु एक सौ अस्सी डिग्री से कम हो, तो उसे हम क्या कहते हैं, अधिक कोण कहते हैं। यहाँ पर जो जेड कोण बनाया गया है, जो जेड एंगल बनाया गया है, ये 90 डिग्री से तो ज़्यादा है प्यारे बच्चों, लेकिन ये 180 से कम है, तो ये क्या होगा, अधिक कोण होगा। और उसके बाद में चार नंबर है आपके ऋजु कोण। अब देखिए ऋजु कोण क्या होता है, तो ऋजु कोण की परिभाषा क्या होती है कि एक कोण जिसका माप, एक कोण जिसका माप 180 डिग्री का होता है, यानी एक कोण जिसका माप क्या होता है, 180 डिग्री होता है, उसे हम क्या कहते हैं, ऋजु कोण कहते हैं। यहाँ पर जो एस कोण बनाया गया है, जो एस एंगल बनाया गया है, ये कितने डिग्री का है, 180 डिग्री का है, अतः ये कौन सा कोण होगा, आपके ऋजु कोण होगा। और उसके बाद में पाँच नंबर है आपके, पाँच नंबर कोण कौन सा है, प्रतिवर्ती कोण। अब देखिए प्रतिवर्ती कोण कौन सा होता है, प्रतिवर्ती कोण की परिभाषा आपको अच्छे से याद रखनी है कि एक कोण जिसका माप, एक कोण जिसका माप 180 डिग्री से अधिक हो परंतु 360 डिग्री से कम हो, तो उसे हम क्या कहते हैं, प्रतिवर्ती कोण कहते हैं। यानी एक कोण जिसका माप, जिसका माप है वो 180 डिग्री से तो ज़्यादा हो लेकिन 360 डिग्री से क्या हो, कम हो, तो उसे हम क्या कहते हैं, प्रतिवर्ती कोण कहते हैं। यहाँ पर जो टी एंगल बनाया गया है, जो टी कोण बनाया गया है, ये 180 तो 180 डिग्री से तो ज़्यादा है लेकिन 360 डिग्री से क्या है, कम, तो इसलिए कौन सा कोण होगा आपके, प्रतिवर्ती कोण होगा। उसके बाद में नेक्स्ट है आपके पूरक कोण। अब देखिए पूरक कोण क्या होता है, जो पूरक कोण है उसकी क्या परिभाषा होती है, यदि दो कोणों का योग, यदि दो कोणों का योग कितने डिग्री के बराबर हो, 90 डिग्री के बराबर हो, तो उसे हम क्या कहते हैं, पूरक कोण कहते हैं। यदि दो कोणों का योग 90 डिग्री के बराबर हो तो उसे हम पूरक कोण कहते हैं। और पूरक कोणों के एग्जाम्पल है जो रेखिक युग्म है वो कौन कौन से हैं, 30 डिग्री और 60 डिग्री। अब इन दोनों का योग करेंगे तो 90 आएगा, 45 डिग्री 45 डिग्री ये भी 90 है, और 40 डिग्री और 50 डिग्री ये युग्म भी आपके 90 डिग्री होगा। तो ये, ये जो एग्जाम्पल्स हैं ये किसके हैं, आपके पूरक कोण के हैं। उसके बाद में सात नंबर है आपके संपूरक कोण। अब देखिए संपूरक कोण क्या होता है, यदि दो कोणों का योग, यदि दो कोणों का योग 180 डिग्री के बराबर हो तो उसे हम क्या कहते हैं, संपूरक कोण कहते हैं। यानी दो कोणों का योग 180 डिग्री के बराबर हो तो उसे हम संपूरक कोण कहते हैं। एग्जाम्पल्स आप देख सकते हैं, पहला जो युग्म है वो 60 डिग्री और 120 डिग्री का है। अब इन दोनों एंगल्स को हम ऐड करेंगे तो 180 डिग्री आएगा। और दूसरा युग्म है आपके 80 डिग्री और 100 डिग्री, इनका योग करेंगे तो भी आपके 180 आएगा। और तीसरा युग में आपके 70 डिग्री और 110 डिग्री, तो इनका योग करेंगे तो भी 180 आएगा। तो ये तीनों युग्म आपके कौन से एंगल्स में आते हैं, संपूरक कोण में आते हैं। उसके बाद में है आठ नंबर आसन कोण। अब देखिए आसन कोण क्या होता है, यदि दो कोण, यदि दो कोण जिनमें एक उभयनिष्ठ क्या हो, शीर्ष हो और एक उभयनिष्ठ भुजा हो, वे भुजाएं जो उभयनिष्ठ नहीं है उभयनिष्ठ भुजा के विपरीत और स्थित हो, यानी दो कोण। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये वाली जो भुजा है ये उभयनिष्ठ है, इसमें एक तो उभयनिष्ठ शीर्ष दे रखा है, एक उभयनिष्ठ भुजा दे रखी है, दोनों में आएगा ये, तो इसलिए ये उभयनिष्ठ है, कॉमन है, कॉमन है। तो ये क्या होगा, कौन सा कोण होगा, ये आपके आसन कोण होगा। ओके, और उसके बाद में है कोणों का रैखिक युग्म। अब देखिए कोणों का रैखिक युग्म, इससे हमें हमारा क्या अभिप्राय है, तो देखिए आसन कोणों का युग्म जिनका कोण कितना, जिनका योग कितना हो 180 डिग्री होता है, यानी आसन कोणों का जो युग्म है जिनका योग कितना होता है 180 डिग्री। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो आकृति बनी हुई है इसमें ए ओ बी, ए ओ बी और सी ओ बी ये क्या बनाते हैं, रैखिक युग्म बनाते हैं, ये आपको ध्यान देना है। और उसके बाद में है शीर्षाभिमुखी कोण। तो शीर्षाभिमुख कोण कौन से होते हैं कि दो प्रतिच्छेदी, दो प्रतिच्छेदी रेखाओं के प्रतिच्छेदन बिंदु के अभिमुख बने कोण क्या कहलाते हैं, शीर्षाभिमुख कोण कहलाते हैं। तो यहाँ पर जो आकृति बनी हुई है इसमें कोण अक्ष बराबर क्या है, कोण जेड, यानी ये कोण अक्ष है ये किसके बराबर होगा, जेड के बराबर होगा, ये शीर्षाभिमुखी कोण है। और वाई किसके बराबर होगा, डब्लू के बराबर, यानी वाई है वो डब्लू के बराबर होगा, तो ये भी क्या है, शीर्षाभिमुख कोण है। उसके बाद में है प्रतिच्छेदी रेखा। आप देखिए प्रतिच्छेदी रेखा क्या होती है कि दो रेखाएं, दो रेखाएं प्रतिच्छेदी रेखाएं कहलाती हैं यदि उनके बीच की लंबवत दूरी समान न हो और ये एक बिंदु पर मिलती हैं। ये क्या होता है कि प्रतिच्छेदी रेखा क्या होती है, दो रेखाएं प्रतिच्छेदी रेखाएं कहलाती हैं यदि उनके बीच की जो लंबवत दूरी है, इनके बीच की लंबवत दूरी अगर आप मापेंगे तो समान नहीं मिलेगी और ये एक बिंदु से प्रतिच्छेद हो रही है, कट रही है, तो ये क्या होगी, प्रतिच्छेदी रेखा होगी। उसके बाद में है आपके <clears throat> अप्रतिच्छेदी रेखा। अब देखिए अप्रतिच्छेदी रेखा क्या होती है, जिसका दूसरा नाम है आपके समांतर रेखा। अप्रतिच्छेदी रेखा का दूसरा नाम क्या है, समांतर रेखा। तो समांतर रेखा क्या होती है, अप्रतिच्छेदी रेखा क्या होती है कि दो, दो रेखाएं अप्रतिच्छेदी रेखाएं कहलाती हैं, यानी दो रेखाएं हैं वो आपके अप्रतिच्छेदी रेखाएं कहलाती हैं यदि उनके बीच की लंबवत दूरी क्या हो, समान हो, ये अनिश्चित रूप से बढ़ाने पर भी नहीं काटती, यदि ये एक ही तल में हो तो अप्रतिच्छेदी या समांतर रेखाएं कहलाती हैं। यहाँ पर PQ और RS ये दोनों जो रेखाएं हैं ये क्या हैं, अप्रतिच्छेदी रेखाएं हैं। अगर इन इनके बीच की जो दूरी है वो हम मापेंगे तो समान मिलेगी, और अगर हम इनको अनिश्चित रूप से बढ़ाएं तो आगे जाकर भी ये नहीं काटेंगी, तो ये सीधी रेखा में गमन करेंगी, तो ये अप्रतिच्छेदी रेखा है। उसके बाद में है तिर्यक रेखा।
अब देखिए तिर्यक रेखा क्या होती है कि वह रेखा जो दो सीधी रेखाओं को अलग अलग बिंदुओं पर काटती है, यानी वह रेखा जो दो सीधी रेखाओं को अलग अलग बिंदुओं पर काटती है उसे हम क्या कहते हैं, तिर्यक रेखा कहते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं एंगल बने हुए हैं, एंगल दो, एंगल तीन, चार, और यहाँ पर पाँच एंगल छः है, एंगल सात है, एंगल आठ है, ओके। और यहाँ पर एम है और यहाँ पर टी है। तो एम और टी क्या है प्यारे बच्चों, तिर्यक रेखा है। और एंगल वन बराबर एंगल थ्री, यानी जो पहला एंगल है ये इसके बराबर है और दूसरा चार के बराबर है और पांचवा है वो सात के बराबर है और सिक्स है वो किसके बराबर है, आठ के बराबर है। तो ये बेसिक कॉन्सेप्ट मैंने बताया है, अच्छे से आपको ध्यान रखना है। अब देखिए जितनी भी एक्सरसाइज है वो आप आराम से कर सकते हैं। तो सबसे पहले प्रश्नावली 6.1 है आपके, एक्सरसाइज 6.1 है, जिसमें पहला क्वेश्चन दे रखा है कि आकृति में रेखाएं ए बी और सी डी बिंदु ओ पर प्रतिच्छेद करती हैं। यदि angle A O C plus angle B O E बराबर कितना दे रखा है, सत्तर डिग्री दे रखा है, तो एंगल बी ओ डी बराबर है चालीस डिग्री। तो आपको क्या ज्ञात करना है, एंगल बी ओ ई और प्रतिवर्ती एंगल सी ओ ई हमें ज्ञात करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो कोण बी ओ ई का मान है वो तीस डिग्री आएगा और जो प्रतिवर्ती कोण है उसका मान आएगा आपके दो सौ पचास डिग्री। किस प्रकार से इसको ज्ञात किया है वो आप आराम से देख सकते हैं। दूसरा क्वेश्चन दे रखा है आपके आकृति में रेखाएं एक्स वाई और एम एन बिंदु ओ पर प्रतिच्छेद करते हैं। यदि एंगल पी ओ वाई बराबर नब्बे डिग्री है और ए अनुपात बी बराबर है दो अनुपात तीन, तो हमें सी ज्ञात करना है। तो ये आप डायग्राम देख सकते हैं, आकृति देख सकते हैं। और यहाँ पर जो एंगल सी है इसका मान वो कितना आएगा, 126 यानी 126 डिग्री आएगा। तीसरा क्वेश्चन दे रखा है आपके आकृति में यदि एंगल पी क्यू आर बराबर पी आर क्यू है तो सिद्ध कीजिए कि पी क्यू एस बराबर क्या होगा, पी आर टी। तो ये हमने सिद्ध किया है, इसको प्रूफ किया है। और उसके बाद में क्वेश्चन नंबर चार है आपकी आकृति में यदि x प्लस वाई बराबर डब्ल्यू प्लस जेड है तो सिद्ध कीजिए कि ए ओ बी है वो एक रेखा है। तो यहाँ पर हमें दिया गया है, सिद्ध करना है, इसका क्या प्रमाण है। और जब कोई संलग्न दो कोणों का योग 180 डिग्री होता है तो रेखा है वो सीधी और सरल होती है, अतः ए ओ बी एक सरल रेखा है। इस प्रकार से हमने इसको प्रूव किया है। पांचवा क्वेश्चन दे रखा है आकृति में पी ओ क्यू एक सरल रेखा है और किरण ओ आर रेखा पी क्यू पर लंब है। किरणों ओ पी और ओ आर के बीच में ओ एस एक अन्य किरण है, तो आपको प्रूव करना है, सिद्ध करना है कि आर ओ एस बराबर एक बट्टा दो angle Q O S minus angle P O S. तो ये आकृति आप देख सकते हैं, इसमें दिया गया है, सिद्ध करना है प्रमाण, और यहाँ पर इक्वेशन बनाकर हमने इनको जोड़ा है तो ये प्रूफ हो जाएगा आपकी। और छठा क्वेश्चन दे रखा है यदि यह दिया है कि एक्स वाई जेड बराबर चौंसठ डिग्री है और एक्स वाई को बिंदु पी तक बढ़ाया गया है। दी हुई सूचना से एक आकृति खींचिए। यदि किरण Y Q Z Y P को समद्विभाजित करती है और एक्स वाई क्यू और प्रतिवर्ती अक्ष क्यू वाई पी के मान आपको ज्ञात करने हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एंगल क्यू वाई पी बराबर अट्ठावन डिग्री आएगा और जो प्रतिवर्ती कोण है आपके क्यू वाई पी इसका मान आएगा 302 डिग्री। उसके बाद में एक्सरसाइज 6.2 है, आपके प्रश्नावली 6.2 है, जिसमें पहला क्वेश्चन दे रखा है, आकृति में यदि ए बी समांतर सी डी और सी डी समांतर ई एफ और वाई अनुपात जेड बराबर तीन अनुपात सात है तो अक्ष का मान ज्ञात कीजिए। तो इसमें हमने एक्स का मान कैसे ज्ञात किया है, तो अक्ष का मान आप देख सकते हैं किस प्रकार से फाइंड किया है। तो अक्ष का मान आएगा आपके 126 डिग्री। दूसरा क्वेश्चन दे रखा है, आकृति में यदि ए बी समांतर C D E F perpendicular C D और एंगल जी ई डी बराबर 126 डिग्री है तो angle A G E, angle G E F और एफ जी ई हमें ज्ञात करना है। तो सबसे पहले एंगल ए जी ई की माप क्या होगी 126 डिग्री और जी ई एफ की माप क्या होगी 36 डिग्री और एफ जी ई का मान कितना आएगा चौवन डिग्री। तीसरा क्वेश्चन देख सकते हैं, आकृति में यदि पी क्यू समांतर एस टी और पी क्यू आर बराबर 110 डिग्री है और कोण आर एस टी बराबर 130 डिग्री है तो हमें क्यू आर एस का मान है वो ज्ञात करना है। और इसमें संकेत भी दे रखा है कि बिंदु आर से होकर एस टी के समांतर आपको एक रेखा खींचनी है। तो सबसे पहले हमने बिंदु आर से होकर एक्स वाई समांतर एस टी खींचा दिया गया है और दो समीकरण बनाकर इन दोनों समीकरण से हमने इक्वेशन थर्ड बनाया है और इसी प्रकार से आप इसको ज्ञात कर सकते हैं। तो क्यू आर एस बराबर आएगा 60 डिग्री। क्वेश्चन नंबर चार है, आकृति में यदि ए बी समांतर सी डी है और ए पी क्यू बराबर 50 डिग्री है और पी आर डी बराबर 127 डिग्री है तो एक्स और वाई ज्ञात कीजिए। तो एक्स का मान 50 डिग्री आएगा और वाई का मान 77 डिग्री आएगा। और पांचवा क्वेश्चन दे रखा है, आकृति में पी क्यू और आर एस दो दर्पण है और मिरर है जो एक दूसरे के समांतर रखे गए हैं। एक आपतन किरण ए बी दर्पण पी क्यू से बी पर टकराती है और परावर्तित किरण पंथ बी सी पर चलकर दर्पण आर एस से सी पर टकराती है और पुनः सी डी के अनुदिश परावर्तित हो जाती है। सिद्ध करना है कि ए बी समांतर सी डी है, तो हमें सिद्ध करना है कि ए बी किसके समांतर है, सी डी के। तो सबसे पहले दिया गया है, सिद्ध करना है रचना और इसका प्रमाण, और इसमें हमने तीन समीकरण बनाए हैं, तीनों समीकरण से हमने समीकरण चार बनाया है और एक और चार को हमने जोड़ा तो एकांतर अंतः कोणों के युग्म हमें प्राप्त हुए, इसलिए हमने इसको सिद्ध कर दिया है ए बी समांतर सी डी। तो इस प्रकार से प्रत्येक क्वेश्चन का सॉल्यूशन मैंने बताया है और जितना भी बेसिक कॉन्सेप्ट है वो मैंने बताया है, यानी इस चैप्टर का जो कंप्लीट जो नोट्स हैं वो मैंने इस वीडियो के अंदर आपको दिए हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों के साथ शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक करें और चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लीजिए।